हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rajasthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले राजस्थान की कला और संस्कृति के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण टॉपिक आता है और जो हमारी सीरीज चल रही है राजस्थान के दुर्गों में। तो मैंने आपको जो है चित्तौड़गढ़ दुर्ग पढ़ाया था और तारागढ़ भी पढ़ाया था, हालांकि वो उतने डीपली नहीं पढ़ाए थे, जो थोड़े बहुत तथ्य रह चुके हैं वो मैं बाद में आपको कवर करवा दूंगा। लेकिन जो आज हम जैसलमेर दुर्ग और सिवाना दुर्ग पढ़ने वाले हैं वो आपको ए टू जेड अदर आपको कहीं जो है भटकना नहीं पड़ेगा। इतना मैटर आपको मैं इस वीडियो में दे दूंगा कि आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप Rajasthan police, patwari, high court, REET, B S T C, P T T इनमें से कोई भी जो है जो एग्ज़ाम क्रैक करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है और प्लीज़ अपना ध्यान इस वीडियो से हटाए नहीं और एंड तक ज़रूर देखते रहिए। तो सबसे पहले ध्यान रखना, जैसलमेर दुर्ग की जो नींव है वो महारावल जैसल देव ने जो है बारह जुलाई, कब बारह जुलाई ग्यारह सौ पचपन में रखी थी तथा इनकी जो है मृत्यु हो जाने पर इसका जो है अधिकतर निर्माण कार्य है उनके पुत्र और उत्तराधिकारी जो है शालिवाहन सेकंड ने करवाया था। तो ये आप ध्यान रखेंगे। और जो जैसलमेर दुर्ग है वो मेरू पहाड़ी पर स्थित है। कौन सी पहाड़ी पर? मेरू पहाड़ी पर। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। वहीं जो जैसलमेर दुर्ग है वो राजस्थान का दूसरा सबसे पुराना किला है। तो जो सबसे पुराना है वो तो चित्तौड़गढ़ है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, लेकिन जो दूसरा सबसे पुराना है वो हमारा जो जैसलमेर दुर्ग है। वहीं जैसलमेर दुर्ग को बनाने में चूने का प्रयोग नहीं किया गया है, तो ये भी महत्वपूर्ण फैक्ट है और ये कई बार पूछा जा चुका है कि राजस्थान के किस दुर्ग में जो है जिसका निर्माण बिना चूने के हुआ है तो वो जैसलमेर ही होगा। वहीं यह दुर्ग है वो पीले पत्थरों से बना होने के कारण जो है सोने की जो है आभा लिए हुए प्रतीत होता है और इसलिए जो है इसे सोनार किला भी कहा जाता है। तो ये भी ध्यान रखेंगे। अब बात कर लेते हैं जैसलमेर दुर्ग के कुछ महत्वपूर्ण उपनाम हैं जिनसे आपसे जो है पूछा जाता है। जैसे ये पूछ ले कि त्रिकूटगढ़ कहाँ है, तो आप कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि जो है जैसलमेर दुर्ग को ही त्रिकूटगढ़, सोनार का किला, रेगिस्तान का गुलाब, गलियों का दुर्ग, जैसाणगढ़, स्वर्णगिरी, पश्चिमी सीमा का प्रहरी, त्रिकूटांचल, गोडहरा, गोहरागढ़, सोनगिरी, द गोल्डन फोर्ट, राजस्थान का अंडमान, भाटी भंडकीवाड़, रेत का समुद्र में जो है लंगर लिए हुए जहाज के समान। तो ये सारी जो है उपमा जो इन इस दुर्ग को मिली हुई है और यहाँ से आपसे जो है कुछ भी पूछा जा सकता है। तो मैं आपको ए टू जेड इतनी गारंटी देता हूँ कि इतना मैटर मैं आपको इन दुर्गों में दे दूंगा कि आपको जो किसी भी बुक में नहीं मिलेगा जितना कि आर एस लेवल में पूछा जाता है। तो वहीं आगे बात करें तो जैसलमेर दुर्ग है वो एकमात्र ऐसा दुर्ग है जिसकी छत भी लकड़ी की बनी हुई है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और इस दुर्ग के निर्माण में चूने का प्रयोग नहीं किया गया है, तो ये मैंने आपको बता दिया है। वहीं जो वर्ष दो हज़ार नौ में जो यहाँ पर भूकंप आया था, इसलिए इस दुर्ग में थोड़ी बहुत दरारें पड़ गई है। ये विशाल दुर्ग है वो अंगड़ाई लेते हुए शेर के समान प्रतीत होता है और इस दुर्ग में कितने बुर्ज है? निन्यानवे। तो ये भी पूछा जा चुका है, निन्यानवे बुर्ज आप ध्यान रखेंगे। और जैसलमेर दुर्ग के लिए एक कहावत प्रचलित है, कौन सी? कि यहाँ जो है पत्थर के पैर, लोहे का शरीर और काठ के जो है घोड़े पर सवार होकर ही पहुंचा जा सकता है। यानी जो है अबुल फजल ने ये कहा था कि घोड़ा कीजिए काठ का, पग कीजिए पाषाण, अख्तर कीजिए लोहे का, तब पहुंचे जैसाण।
एक अन्य जो है कहावत भी इस दुर्ग से जुड़ी हुई है, तो कहावतों से भी सीधा सीधा कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जैसे जो है गढ़ दिल्ली, गढ़ आगरो, अधगढ़ बीकानेर, भलो चिणायो भाटिया, सिरे तो जैसलमेर। तो ये आपको जो क्वेश्चन में देकर सीधा सीधा पूछ ले कि ये किस दुर्ग से संबंधित है, तो ये भी जैसलमेर से है। तो ध्यान रखना, अबुल फजल ने जैसलमेर दुर्ग के बारे में कहा कि ऐसा दुर्ग जहां पहुंचने के लिए जो है पत्थर की टांगें चाहिए थी। वहीं बात करें जैसलमेर दुर्ग के प्रवेश द्वारों की, तो ये भी महत्वपूर्ण आ जाते हैं। तो प्रवेश द्वारों की जब भी बात आती है तो सबसे पहले अक्षय पोल, सूरज पोल, गणेश पोल, हवा पोल आदि जो है मुख्य प्रवेश द्वार माने जाते हैं। वहीं बात करें जो जैसलमेर दुर्ग में जो जैसलू का कुआं भी बना हुआ है, किसका? जैसलू का कुआं भी बना हुआ है। तो सारे ए टू जेड में आपको फैक्ट है इस दुर्ग से संबंधित कवर करवाने वाला हूं, तो चिंता मत करो, एंड तक देखो, बस आपको जो है कहीं और जो है अपना मन भटकाना नहीं है। वही बात करें जैसलमेर दुर्ग पर जो है सत्यजीत रे ने, किसने, जो एक जो है प्रोड्यूसर या डायरेक्टर है सत्यजीत रे, उन्होंने सोनार किला नामक फिल्म भी बनाई थी और इस दुर्ग को जो है उत्तरी सीमा का प्रहरी भी माना जाता है। वही बात करें जैसलमेर दुर्ग पर ही वर्ष 2009 में पाँच रुपये का डाक टिकट जारी हुआ। तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में जिस जिस इमारत या दुर्ग पर जो है, जैसे जो है जो विजय स्तंभ पर जो है डाक टिकट जारी हो चुका है, देवनारायण जी के फड़ पर जो है डाक टिकट जारी हो चुका है, तो ये जितने भी डाक टिकट जारी हुए हैं ना, तो ये आपको महत्वपूर्ण डाक टिकट होते हैं, क्योंकि जो है इससे जो पहचान बनती है पूरे इंडिया में। क्योंकि जो है डाक टिकट जारी क्यों किया जाता है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, क्योंकि जो है डाक टिकट है वो हर जो है बंदा खरीदता है जब भी वो सफ़र करता है, तो उसे जो है पता चलता है कि इस पर जो है जैसे चित्र किया हुआ है, तो वो पता करता है कि ये क्या चीज़ है, जिससे जो है इस दुर्ग की जो है शोभा बढ़ती है पूरे इंडिया लेवल पर, और लोग यहाँ पर जो है घूमने के लिए आते हैं और उन्हें भी पता चलता है कि वाकई में जो है यहाँ पर राजस्थान में कुछ महत्वपूर्ण दुर्ग बने हुए हैं। तो ये ध्यान रखना, कितने रुपये की डाक टिकट, पाँच रुपये की, कब, वर्ष 2009 में। वहीं बात करें जैसलमेर दुर्ग है वो राजस्थान में चित्तौड़गढ़ दुर्ग के बाद सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है, यानी जहां पर जो है जनता भी रह सकती है और सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। वहीं बात करें जैसलमेर दुर्ग को यूनेस्को द्वारा, कब, यूनेस्को द्वारा वर्ष 2013 में विश्व धरोहर की सूची में भी शामिल किया गया था। अब यह तो हुई जैसलमेर दुर्ग की बात, लेकिन यहाँ पर जो महत्वपूर्ण अढ़ाई साके भी हुए हैं, यानी दो साके तो कंप्लीट हुए, लेकिन जो है तीसरा था वो आधा ही जो है हुआ था। अब अब बात कर लेते हैं कि ये साके कौन कौन से हैं। तो वहीं फर्स्ट साका है वो जैसलमेर के जो है भाटी शासक मूलराज और जो है दिल्ली सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के मध्य जो तेरह सौ तेरह के लगभग जो है युद्ध हुआ, जिसमें मूलराज ने केसर की केसरिया किया और रानियों ने जौहर किया था। तो ये नहीं पूछा जाता है, हालांकि जो आपको ध्यान होना चाहिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट साका है वो तीसरा ही माना जाता है जैसलमेर दुर्ग का, और वहीं से क्वेश्चन आता है।
वहीं बात करें जैसलमेर के तीसरे साके की, यानी दूसरे साके की, तो ये जो है रावल दूदा यानी महारावल दुर्जन साल तथा दिल्ली के सुल्तान कौन फिरोज शाह तुगलक के मध्य तेरह सौ सत्तावन में जो है युद्ध लड़ा गया और इसमें जो केसरिया और जोहर हुआ और ये जैसलमेर का जो है सेकेंड साका माना जाता है। वहीं बात करें जैसलमेर के तीसरे साके की, तो ये जो तीसरा हुआ था वो अर्ध साका था, यानी अर्ध साका कैसे, तो इसमें जो है केसरिया तो किया लेकिन जो है रानियों ने जोहर नहीं किया। और ये कब हुआ, राव लूणकरण और कंधार के जो है शासक अमीर अली के मध्य जो पंद्रह सौ पचास में, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। इसमें वीरों ने केसरिया तो किया लेकिन जो है जोहर नहीं हुआ रानियों के द्वारा, इसलिए इसे जो अर्ध शाखा कहा जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, थोड़ा बहुत भी पसंद आ रहा है ना, प्लीज़ इस वीडियो को अभी लाइक कर दो यार, और जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो। और मैं आपको पूरे दुर्ग इसी तरह कंप्लीटली पढ़ाने वाला हूं। और जो है सुबह मैं आपको जो है राजस्थान के दुर्गों से संबंधित एक वीडियो दूंगा, जिसमें राजस्थान के जो दुर्ग नहीं फ्रेंड्स, जो जितने भी युद्ध हुए हैं, यानी ए टू जेड जितने भी बैटल हुए राजस्थान में, वो मोहम्मद गोरी से लेकर जो आवा का युद्ध जो अठारह सौ सत्तावन में हुआ, उन सब युद्धों के बारे में एक प्रॉपर वीडियो लेकर आने वाला हूं। तो आप जो इस चैनल के साथ जुड़ जाइए ताकि जो है बेल आइकन भी प्रेस कर दो, जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। वहीं अगर आपको राजस्थान जिला दर्शन पढ़ना है, यानी तैंतीस जिलों का संपूर्ण अध्ययन करना है, तो आप हमारे राजस्थान जिला दर्शन के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर विजिट करके भी सारा मैटर फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। वहीं आपको पीडीएफ नोट्स ये जो है टेलीग्राम पर मिल ही जाएंगे, जिसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। अगर आप जो है कोई स्पेशल जो है राजस्थान में कोर्स की बुक परचेस करना चाहते हैं, यानी आपको जो है पता नहीं है, कंफ्यूज हो रहे हो कि कौन सी किताब जो है किस कोर्स के लिए बेस्ट रहेगी, तो Rajasthan police, patwari, B S T C, Delhi police, इन सब की किताबें जो महत्वपूर्ण किताबें हैं उनके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखी है। अब ये तो हुई बात थोड़ी बहुत सब्सक्राइब वाली। अब बात कर लेते हैं हमारे मुख्य टॉपिक की। अब सेकंड दुर्ग पढ़ते हैं हम, सिवाना दुर्ग। तो सिवाना दुर्ग के उपनाम पता होने चाहिए आपको। एक तो इसे जालोर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है, वही मारवाड़ के राजाओं की जो शरण स्थली कहा जाता है, क्योंकि जो मारवाड़ के अधिकांश शासक थे वो जो है जब भी जो उन पर संकट आता था ना, तो वो यहीं शरण लेते थे। जैसे राव जो राव चंद्रसेन थे <clears throat> और ये बहुत सारे शासक हैं वो सिवाना दुर्ग में ही अपनी जो है शरण स्थली लेते थे। वहीं खैराबाद भी कहा जाता है इसे, और मारवाड़ के राजाओं की जो संकटकालीन इस जो है राजधानी भी कहा जाता है। वहीं बात करें मारवाड़ के शासकों की शरण स्थली सिवाना दुर्ग बाड़मेर के जो है सिवाना क्षेत्र में छप्पन की पहाड़ियों की जो हल्देश जो हल्देश्वर पहाड़ियाँ हैं, यानी हल्देश्वर की पहाड़ी है छप्पन की पहाड़ियों में, वहाँ पर जो इसका निर्माण है वो वीर नारायण पंवार ने करवाया था। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और सिवाना दुर्ग में ही ध्यान रखना, जयनारायण व्यास का आपने नाम सुना होगा डेफिनेटली, वो जिनको जो है यहाँ पर जो सिवाना दुर्ग में ही बंदी बनाकर रखा गया। अगर आपसे ये क्वेश्चन भी जो है मॉडर्न राजस्थान के अंतर्गत आता है, पूछ ले कि जयनारायण व्यास को राजस्थान के किस दुर्ग में बंदी बनाया गया था, तो आपका आंसर रहने वाला है सिवाना दुर्ग को। वहीं बात करें सिवाना दुर्ग को जो कुमट दुर्ग भी कहा जाता है, कौन सा दुर्ग? कुमट दुर्ग। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे।
और सिवाना दुर्ग में दो साके हुए हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट साके हर दुर्ग से संबंधित आपको जो पढ़ने ही पड़ेंगे। फर्स्ट साका है वो 1308 में हुआ। कब हुआ? 1308 में। और ध्यान रखना कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व में अलाउद्दीन की खिल जो खिलजी की सेना थी उन्होंने सिवाना दुर्ग पर जो आक्रमण कर दिया। और जो कमाली कमालुद्दीन गुर्ग था वो यहाँ का जो है सेनापति था, किसका? अलाउद्दीन खिलजी का। उसमें जो सिवाना दुर्ग था वो किसके अंडर में आता था? शीतल देव या सातल देव, जो कि कान्हड़ देव का भतीजा था। और शीतल देव के पुत्र का नाम था सोम। शीतल देव का जो है वीर सेनापति था भावले पंवार। और काफ़ी समय बीत जाने के बावजूद अलाउद्दीन की सेना है वो सिवाना दुर्ग को जो है अपने कब्जे में नहीं ले सकी। फिर उन्होंने छल कपट करके जो है शीतल देव के सेनापति किसको, भावले पंवार को जो है लालच देकर अपने पक्ष में कर लिया। और भावले पंवार से जो है अलाउद्दीन की सेना ने दुर्ग के गुप्त रास्ते पता कर लिए, जिसे वे दुर्ग में प्रवेश कर गए। और इस प्रकार इन्होंने छल से जो यहाँ पर जो है आक्रमण किया और शीतल देव और सोम है वो लड़ते हुए वीरगति को जो है प्राप्त हुए और दुर्ग की जो है रानियों ने यहाँ पर जौहर किया। अलाउद्दीन खिलजी की सेना ने दुर्ग के जो है प्रमुख पेयजल स्रोत किसे जो है भांडेलाव तालाब में जो है गौ मांस और गौ रक्त मिलाकर जो है पेयजल को दूषित कर दिया था। जो मुख्य इंपॉर्टेंट इसका जो है पेयजल का स्रोत था इस दुर्ग का भांडेलाव तालाब, वहाँ पर जो है क्या किया कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना थी उन्होंने यहाँ पर गौ मतलब गाय का मांस और रक्त मिलाकर जो है पूरे पानी को दूषित कर दिया। और अलाउद्दीन खिलजी द्वारा ध्यान रखना सिवाना दुर्ग को जीत लिए जाने के बाद इसका नाम है वो बदलकर खैराबाद रखा था। अब ये तो हुई फर्स्ट साके की बात, लेकिन सेकंड साका अगर आपसे पूछ ले कि कब और किसके काल में हुआ था, तो ये 1600 के आसपास जो है मुगल बादशाह अकबर ने जोधपुर के मोटा राजा उदय सिंह के नेतृत्व में, ध्यान रखना जिसको जो है मोटा राजा की उपाधि है, लेकिन ये मारवाड़ का शासक था उदय सिंह, इसको जो मोटा राजा की उपाधि भी अकबर ने ही दी थी, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। इसके नेतृत्व में जो है सिवाना के शासक कौन थे उस समय? सिवाना के शासक थे वीर कल्ला रायम लोत, जिसको जो कल्याणमल भी कहा जाता है। इस पर आक्रमण किया जिसमें जो है वीर कल्ला है वो लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए और उनकी हाड़ी रानी ने जो है दुर्ग की अन्य स्त्रियों के साथ जौहर किया। तो ये सिवाना का दूसरा साका था। हालांकि आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि रानी का नाम बताओ, ये आपसे ये पूछा जाएगा शासक कौन था और आक्रमण किसका था, तो ये आप ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण तथ्य। बाकी मैंने जो है इन दो दुर्गों से संबंधित आपको जो है कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपका एक भी जो है सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला है, अगर आपने ध्यान से इस वीडियो को एंड तक देखा है तो। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। कोई भी सवाल या सुझाव है तो मुझे बेझिझक कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं। बाकी आपको टेलीग्राम के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कोई भी स्पेशल बुक आपको राजस्थान जीके में कन्फ्यूजन हो रहा है तो आपकी वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। बाकी आप राजस्थान जिला दर्शन एक बार प्लेलिस्ट में विजिट जरूर कीजिएगा, क्योंकि जिला दर्शन से भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ जाते हैं। बाकी सेफ रहिए, स्वस्थ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो हमारा होने वाला है राजस्थान के प्रमुख युद्धों से संबंधित, तो प्लीज़ देखिएगा ज़रूर। बाकी जय हिंद, वंदे मातरम।